में खरीदा।
इस वीडियो में मैं आपको कई खबरें एक साथ दिखाने जा रही हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। उम्मीद है कि आपको खबरें अच्छी लगेगी और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लेना और भी अच्छी लगे खबरें तो लाइक भी कर देना साथ में। तो चलिए हम आपको खबरें दिखा रहे हैं, आपको एक साथ कई खबरें इसमें दिखाएंगे। तो सबसे फर्स्ट खबर है कि नवजात के जन्म के साथ होगा आधार नामांकन, आठ जिलों में अप्रैल से शुरू होगी योजना। तो ये योजना सरकारी अस्पतालों में जो है जन्म से जो बच्चे पैदा हो रहे हैं, जो जन्म ले रहे हैं, उसी के साथ ही उनका आधार कार्ड बनाया जाएगा। तो ये खबरें निकल के आ रही है लखनऊ से। नवजात के जन्म के साथ होगा आधार का नामांकन, आठ जिलों में अप्रैल से शुरू होगी योजना। ये योजना आठ जिलों में शुरू की जाएगी। तो वो जिले कौन-कौन से हैं इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगी। तो ये लखनऊ से खबर निकल के आ रही है सीधे। उत्तर प्रदेश में अब सरकारी अस्पतालों में नवजात बच्चों का जन्म के साथ ही आधार कार्ड बनाया जाएगा। इसके लिए माता-पिता व में से किसी एक का आधार बच्चे के आधार से लिंक कराया जाएगा। इस योजना से जन्म के साथ ही नवजात बच्चे के पहचान और पते का पक्का सबूत मिल जाएगा। यह योजना राज्य के आठ जिलों में शुरू होगी। इस आठ जिलों में बहराइच, बलरामपुर, चंदौली, चित्रकूट, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, सोनभद्र और फतेहपुर शामिल हैं। इन जिलों के सरकारी अस्पतालों में नवजात का Aadhaar link birth registration A L B R अप्रैल से प्रारंभ होगा। नवजात के जन्म के साथ आधार का नामांकन अब तक सिर्फ हरियाणा राज्य में ही होता रहा है, लेकिन अब ये यूपी में भी होगा। अब यूपी इस श्रेणी में शामिल होने वाला दूसरा राज्य बन गया है। यूपी की इस योजना में स्वास्थ्य विभाग का सहयोग भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यूआईडीएआई कर रहा है। इस संदर्भ में यूआईडीएआई ने पहली किस्त के रूप में पचास लाख रुपए दे दिए। इस राशि से पहले चरण में एक हज़ार से अधिक टैबलेट खरीदे जाएंगे। इस काम के आगे बढ़ने पर दो करोड़ रुपए की राशि भी यूआईडीएआई की ओर से और दी जाएगी। तो ये रही पहली खबर। मैं आपको एक और खबर दिखा देती हूँ। खबरें आइए विस्तार से जान लेते हैं। वीडियो को फटाफट लाइक जरूर कर देना। तो ये खबर उत्तर प्रदेश से निकल के आ रही है कि शहरों में रहने वालों की समस्या दूर करने जा रही है योगी सरकार। जानिए क्या है। तो शहरों में रहने वालों की समस्या दूर करने जा रही है ये लखनऊ संवाददाता से है, ये खबर नहीं निकल के आ रही। यूपी सरकार शहरों में रहने वालों की आवासीय समस्या दूर करने जा रही है। प्रधानमंत्री आवास योजना में उनतालीस हजार नौ सौ तीन मकानों का आवंटन जल्द ही पात्रों को किया जाएगा। आवास विभाग ने पात्रों के नाम सत्यापित करते हुए नगरीय विकास प्राधिकरण सूडा को उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। प्रमुख सचिव आवास दीपक कुमार की अध्यक्षता में बैठक हुई में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी निर्माण के बारे में वस्तु विस्तृत जानकारी ली गई है। इसमें बताया गया कि निर्माणाधीन निर्माणाधीन मकान जून तक पूरे हो जाएंगे। मार्च तक चार हजार दो सौ छाछठ, जून तक ग्यारह हजार सात सौ छियानवे मकान बनकर तैयार हो जाएंगे। शेष मकान अगले चरण में बनकर तैयार होंगे। तैयार होने वाले मकानों को पात्रता के आधार पर तुरंत आवंटित किया जाएगा। आवास विभाग ने सूडा के अधिकारियों को निर्देश दिया कि प्रधानमंत्री आवास योजना के पात्रों की सूची उपलब्ध कराई जाए, जिससे मकानों का आवंटन पात्रों को किया जा सके। राज्य सरकार प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी में पात्रों को दो कमरे का मकान छः लाख पचास छः दशमलव पचास लाख रुपए देगी। इसमें ढाई लाख रुपए अनुदान के रूप में दिया जाएगा, यानी पात्रों को सिर्फ साढ़े चार लाख रुपए देना होगा। इन मकानों के लिए पात्रता तय की गई है और इसके दायरे में आने वालों को यह मकान मिलेगा। आवास विभाग ने इसके आधार पर ही पात्रता सूची सूडा से उपलब्ध कराने को कहा। राज्य सरकार का लक्ष्य है 2022 तक के सभी सिर के सिर पर छत उपलब्ध कराने का इरादा। इसके आधार पर विकास प्राधिकरण और आवास विकास परिषद को मकान बनाने का लक्ष्य भी दिया गया है। एक और खबरें हम आपको बता देते हैं। किसान आंदोलन के बीच निधि सम्मान निधि स्कीम की आठवीं किस्त की तैयारी कर ले। रजिस्टर किसान एक बार चेक कर लें कि उनमें रिकॉर्ड में कोई गड़बड़ी तो नहीं है। तो पीएम किसान आंदोलन के बीच मोदी सरकार एक बार फिर किसानों के खाते में दो हजार रुपये की एक किस्त भेजने वाली है। प्रधानमंत्री किसान सम्मान सम्मान निधि योजना के तहत आठवीं किस्त दस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से आने वाली शुरू हो सकती है। अब तक किसानों को सात किस्त का पैसा मिल चुका है। पिछले दो साल में केंद्र सरकार ग्यारह दशमलव छाछठ करोड़ किसानों को सीधे इतने रुपए ग्यारह एक दशमलव पंद्रह लाख करोड़ रुपए अधिक मदद दे चुकी है। आ, अपना रिकॉर्ड दुरुस्त कर लें ताकि आठवीं किस्त का पैसा मिलने में देर ना हो। पीएम किसान स्कीम के तहत केंद्र सरकार दो दो हजार रुपये की तीन किस्तों में यह पैसा ट्रांसफर करती है। पहली किस्त एक दिसंबर से इकतीस मार्च के बीच होता है, जबकि दूसरी किस्त एक अप्रैल से इकतीस जुलाई और तीसरी किस्त एक अगस्त से तीस नवंबर के बीच होता है। किसानों के खाते में ट्रांसफर कर दी गई है ले, जाती है, लेकिन आमतौर पर पैसा ट्रांसफर करने की प्रक्रिया में दस दिन का वक्त लग जाता है। नई शिक्षा नीति के तहत पाठ्यक्रम में बदलाव को लेकर उच्च शिक्षा के पाठ्यक्रमों में प्रस्तावित बदलाव कई स्तरों पर दिखाई देगा। नए पाठ्यक्रम में गैर प्रायोगिक विषयों का व्यवहारिक ज्ञान जोड़ दिया जाएगा। भाषाओं के पाठ्यक्रम में इसका असर दिखेगा। नया पाठ्यक्रम पहली जुलाई 2021 से शुरू होने वाले नए सत्र से लागू हो सकता है। स्नातक स्तर पर लागू होने वाले न्यूनतम समान पाठ्यक्रम के संबंध में शासन ने जारी निर्देशों के आधार पर ये पाठ्यक्रम तैयार किए जा रहे हैं। शासन ने भाषाओं को पाठ्यक्रम में अनुवाद व स्क्रिप्ट राइटिंग समेत रोजगार से जुड़ी वाली लेखन की अन्य विधाओं को शामिल करने का सुझाव दिया है। इस तरह हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी समेत अन्य भाषाओं के पाठ्यक्रम ज़्यादा उपयोगी बनाया जाएगा। तैयार कराए गए पाठ्यक्रम पर फीडबैक लेकर उसमें बदलाव भी किया जाना है। यह जिम्मेदारी उच्च शिक्षा परिषद को दी गई है। परिषद ने ही पाठ्यक्रमों को अपनी वेबसाइट पर अपलोड कर फीडबैक भी मांगे हैं। I hope वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें। इस तरह की वीडियो के लिए देखने के लिए, इस तरह की जानकारी आपको देखने के लिए मेरे चैनल techlagao को सब्सक्राइब करके बेल वाली नोटिफिकेशन, ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लें। Thanks for watching.